मुसीबत में फशे लोगों को दी राहत मायानगरी के फिर काम आई मुंबई की लाइपलायन सपनों की मायानगरी मुंबई का मूसलाधार बारिश के कारण बुरा हाल है जगए जगए भरे पानी और जाम के कारण लोगों की रफ्तार में ब्रेक लग गया है इस मुसीबत की घड़ी में मुंबई वासियों को राहत दे रही है मुंबई की जान कही जाने वाली लोकल ट्रेन मुंबई की लोकल ट्रेन पूरी रात डौडी और मुसीबत में फसे लोगों को उनके घर तक पहुँचाया लाइपलाइन ने मुंबई का खूब दिया साथ, तेज बारिश से परिशान लोगों का जीवन जैसे मानोग ठम सागया हो लेकिन लोकल ट्रेइन के चलते ही लोगों की जान में जान आ गई Central Railway की ओर से भी लगातार हर ट्रेन का रूट टाइम ट्वीट किया जा रहा था जिससे लोगों को ट्रेन के बारे में सही जानकारी मिल रही थी बता दें कि मुंबई की लाइप लाइप लाइन कही जाने वाली लोकल ट्रेन में रोजाना लगभग 65 लाख लोग सफर करते हैं कहा जाता है कि अगर मुंबई लोकल ट्रेन रुख गई तो समझो देश की आर्थिक राजदानी की रफतार ही रुख गई लेकिन इस घड़ी में लाइप लाइप लाइन ने मुंबई का खूब साथ दिया मुंबई में मौसम विभाग ने अगले दो-तीन दिनों तक भारी बारिश की आशंका जताते हुए रेड अलर जारी किया है नौसेना के हेलिकॉप्टर भी बचाव कारे के लिए तयार हैं वही नौसेना के एक प्रवक्ता ने बताया कि बाड़ बचाव दल और गोता खोर भी तैनाती के लिए तयार हैं मकांड ध्याहने से टीन की मौत मूसलाधार बारिश की वजए से मुंबई के उपना गर्विक प्रोहली में दो घरों के ढहने से दो बच्चों सहित तीन लोगों की मंगलवार को मौत हो गई जबकि मुंबई म्यूनसीपल कॉर्पोरेशन बी एमसी ने भुदवार को सभी स्कूल कॉलेजों को बंद करने का भी निर्देश दिया गया है